4G SCHOOL के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। दूसरी जमात उर्दू बाल भारती, सबक नंबर नौ, दोस्ती। आज की इस वीडियो में हम इस सबक के सवाल जवाब हल करेंगे। अगर आपने इस सबक की वीडियो नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, वहाँ से उसे देख सकते हैं, या फिर हमारे चैनल 4G SCHOOL को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और फिर प्लेलिस्ट में से इसे देखें। चलिए आज की इस वीडियो की इब्तिदा करते हैं। मश्क़ी सरगर्मियाँ, देखो पढ़ो लिखो, माहताबी, शीर खुरमा, तबादला, इलाक़े, शरीक। नीचे दिए हुए सवालों के जवाब लिखो। शाकिरा क्यों नहीं खेलती कूदती थी? जवाब, शाकिरा के साथ कोई खेलने वाला नहीं था, इसलिए वो नहीं खेलती कूदती थी। दिवाली के दिन शाकिरा ने लता के घर क्या-क्या खाया? दिवाली के दिन शाकिरा ने लता के घर बेसन के लड्डू, चूड़ा, करंजी, चकली, सोन पापड़ी और शक्कर पारे खाए। लता का घर किन चीज़ों से जगमग कर रहा था? लता का घर दिए और आकाशदीप से जगमग कर रहा था। पटाखे छोड़ने से क्या होता है? पटाखे छोड़ने से हवा गंदी होती है। ईद के दिन शाकिरा की अम्मी क्या खिलाएंगी? ईद के दिन शाकिरा की अम्मी शीर खुरमा और सेवैयां खिलाएंगी। अगला सवाल है, ईद के दिन शाकिरा के अब्बू ने गरीबों में क्या बांटा? जवाब, ईद के दिन शाकिरा के अब्बू ने गरीबों में अनाज और रुपए बांटे। सही लफ्ज से खाली जगह भरो। दिवाली की शाम घर में हर तरफ दिए जल रहे थे और लता मेहताबी जला रही थी। शाकिरा जोर से चिल्लाई, लता! इसकी आंखों से आंसू निकल आए। ईद के दिन रोते नहीं, खुश होते हैं। अगला सवाल देखते हैं, खाली दायरे में नाम लिखो। शाकिरा के पड़ोसी एक थे शर्मा जी और एक थे पांडे जी। आप चाहे तो शर्मा जी की बेटी लता का भी नाम लिख सकते हैं, क्योंकि लता भी उसकी पड़ोसी थी। खाका पूरा करो। दिवाली के पकवान चूड़ा, करंजी, चकली, शक्करपारे, सोन पापड़ी और बेसन के लड्डू। किसने कहा, बेटी ऐसे चुपचाप क्यों बैठी हो, खेलती कूदती क्यों नहीं? पड़ोस के पांडे जी ने कहा। किसके साथ खेलूं अंकल? शाकिरा ने कहा। ये बेसन के लड्डू हैं, ये चूड़ा, लता की मम्मी ने कहा। लता, तुम मेरे घर ईद पर आओगी ना? शाकिरा ने कहा। अरे बेटा, ईद के दिन रोते नहीं, खुश होते हैं, शर्मा जी ने कहा।
अगला सवाल है, सवाल के जवाब के लिए दायरे में सिर्फ एक लफ्ज लिखो। शाकिरा की सहेली का नाम क्या था और ईद के दिन शाकिरा से मिलने कौन आया था? इन दोनों सवालों का जवाब है लता, तो इसे हमने लिखा है दायरे में। शाकिरा कौन सी जमात में पढ़ती थी और लता किस जमात में पढ़ती थी? इसका जवाब है दोनों का दूसरी, तो इसे हमने दायरे में लिखा है। अगला सवाल देखते हैं, खाली चौकोन में सीन और शीन लिखकर लफ्ज पूरा करो। आपको देखना है यहाँ पर दोनों में से कौन सा आएगा। पहली खाली जगह में सीन आएगा और लफ्ज बनेगा दोस्ती, दूसरे में शीन और लफ्ज बना हमारा शाकिरा, तीसरे में सीन और लफ्ज बना उदास, चौथे में आया शीन, लफ्ज बना खामोश, पांचवे में सीन, उससे बना सहेली, छठे में हमने लिखा शीन, उससे बना लफ्ज शीर खुरमा, सातवें में आया शीन, उससे बना लफ्ज आकाश और आठवें में आया शीन, लफ्ज बना खुशबू। नीचे दिए हुए लफ्जों को सही खानों में लिखो। आकाशदीप, शीर खुरमा, चूड़ा, बेसन के लड्डू, महताबी, इत्र, नए नए कपड़े, सेवैयाँ, करंजी, गरीबों की मदद, पटाखे, शक्करपारे, चकली और सोन पापड़ी। बच्चों, यहाँ पर दो त्योहारों के कुछ पकवान हैं और कुछ खासियत है जो कि एक साथ आपको दी हुई है। आपको अलग अलग करना है कि कौन सी चीज़ ईद के लिए है और कौन सी दिवाली के लिए। जैसे कि ईद में आएगा शीर खुरमा, इत्र, नए नए कपड़े, सेवैयाँ और गरीबों की मदद। दिवाली में आएगा आकाशदीप, चूड़ा, बेसन के लड्डू, मेहताबी, करंजी, पटाखे, शक्करपारे, चकली और सोन पापड़ी। इसी तरह अब हमें करना है ज़मीन और आसमान पर नजर आने वाली चीज़ों को अलग। यानी सवाल है आपका, ज़मीन और आसमान पर नजर आने वाली चीज़ों को अलग करके लिखो, ज़मीन पर और आसमान पर। सबसे पहले हम आपको दिए हुए लफ्ज पढ़ेंगे। तारे, नदी, सूरज, पहाड़, तालाब, चांद, बादल, धनक, बिजली, बिल्ली, बच्चा, हवाई जहाज और घर। ज़मीन पर है इसमें से नदी, पहाड़, तालाब, बिल्ली, बच्चा और घर। आसमान पर है तारे, सूरज, चांद, बादल, धनक, बिजली और हवाई जहाज। नीचे दिए हुए नामों में से परिंदों और जानवरों के नाम अलग करके लिखो। यहाँ पर देखिए, हमने जो चौकोन में लिखे हैं वो परिंदे हैं और जो दायरा बनाया गया है जिसके अतराफ वो जानवर हैं। पहले हम परिंदे देखते हैं। चिड़िया, तोता, कौवा, मैना, कबूतर और चील। जानवर हैं बैल, गाय, बिल्ली, बकरी, शेर और हिरन। इस तरह आप इनके नाम अलग-अलग करके लिखिए।
दिए हुए लफ्ज़ों की मदद से खाली जगह भरो और जुमले पूरे करो। मुझे डैश पसंद है। पपीता, चीकू, अनानास, अंगूर, अमरूद या सेब। आपके पसंद का आपको इसमें से फल लिखना है, लेकिन खाली जगह में से ही। आपको जो दिए हुए हैं ऑप्शंस उसमें से। तो हमको सेब पसंद है, हमने लिखा है मुझे सेब पसंद है। उसके बाद है मुझे डैश पसंद है, कबड्डी, खो खो, क्रिकेट, फुटबॉल या हॉकी। तो हमने लिखा है खो खो। आप आपके पसंद का खेल यहाँ पर लिख सकते हैं। मुझे खो खो पसंद है। पहली जमात में तुम ये कहानी पढ़ चुके हो, अब इस कहानी को पूरा करो। आपको यहाँ पर एक कहानी दी हुई है जिसमें कुछ आधे अधूरे जुमले हैं, उसे हमें मुकम्मल करना है। यहाँ हमने नमूने के तौर पर आपको दिखाया है, आप इसके अलावा भी अपने तौर पर कुछ हल कर सकते हैं, इसमें बढ़ा भी सकते हैं और दूसरे जुमले लिख भी सकते हैं। दो दोस्त किसी जंगल से गुजर रहे थे। अचानक एक रीछ वहां आया। एक दोस्त फौरन दरख्त पर चढ़ गया। दूसरे दोस्त को दरख्त पर चढ़ना नहीं आता था, इसलिए वो लेट गया। फिर रीछ लेटे हुए दोस्त को मरा हुआ समझकर चला गया। पहला दोस्त दरख्त से नीचे उतरा। उसने दोस्त से पूछा, रीछ ने तुम्हारे कान में क्या कहा? दोस्त ने जवाब दिया, जो मुसीबत के वक्त दोस्त को अकेला छोड़ दे वो दोस्त नहीं होता। ये हो गई हमारी कहानी। अब हमें देना है इस कहानी का उन्वान। हमने यहाँ दिया है धोखेबाज दोस्त। आप आपके दिल से भी दूसरी दूसरा उन्वान दे सकते हैं। जोड़ियां लगाओ। ईद शीर खुरमा, दिवाली दीप, क्रिसमस सांता क्लॉज, होली होली रंग। अपने दोस्त या सहेली के बारे में दो जुमले लिखो। आप यहाँ दो जुमले हमने बताए हैं उस तरह से लिख सकते हैं। मेरी सहेली का नाम डैश है। आपकी जो भी सहेली होगी यहाँ पर उसका नाम लिखें। वो दूसरी जमात में पढ़ती है। अगर वो दूसरी जमात की है तो दूसरी में लिखिए, या फिर पहली है की है तो पहली लिखिए। इसके अलावा सरगर्मी है ईद और दिवाली पर पाँच पाँच जुमले लिखो। इस सरगर्मी को आपको अपने वालिदैन की मदद से हल करना है, तो इसे आप खुद से मुकम्मल करें। ईद के बारे में और दिवाली के बारे में पाँच जुमले लिखें। अगर आपको इसके लिखने में कोई दिक्कत पेश आ रही है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। इंशाअल्लाह इसके लिए भी हम एक वीडियो बनाएंगे। तब तक के लिए हमारे चैनल 4G SCHOOL पर बने रहें। इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि आपको अगले सबक की वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।